नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि lightning arrester क्या होता है, जिसको हम LA भी बोलते हैं, और ये कहाँ कहाँ पर यूज़ की जाती है, कितने प्रकार की होती है और किस पर्पज़ से हमें इसको यूज़ करना चाहिए और ये कैसे वर्क करती है। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में जानने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें LA की, lightning arrester की, कि ये होता क्या है। तो lightning arrester एक ऐसी डिवाइस है जो क्या करती है, जो हमारी बिजली गिरती है, जो आसमानी जो बिजली होती है, जब वो गिरती है तो उस लाइट को ये अपने अंदर एक्सेप्ट करके अर्थ में भेज देती है। अगर बात करें इसके यूज़ की कि इसका यूज़ किस लिए किया जाता है, तो इसका यूज़ करते हैं हम अपनी सेफ्टी के लिए। और जो भी जैसे कहीं प्लांट लगा, कोई जनरेशन प्लांट है या डिस्ट्रीब्यूशन प्लांट है या सब स्टेशन है, तो वहाँ पर जो भी इक्विपमेंट लगे हुए हैं उनकी सेफ्टी के लिए हम इसका यूज़ करते हैं, जिससे कि जो हमारी आसमानी बिजली गिरे तो वो जो lightning arrester है उसको सेंस कर ले और उसको कुछ ही मिली सेकंड के अंदर वो उसको अर्थ कर दे। तो जिससे क्या है, जो हमारे इक्विपमेंट है वहाँ तक जो हैवी वोल्टेज जो, जो करंट आएगा वो हमारा उन इक्विपमेंट तक नहीं पहुँच पाएगा, उससे पहले ये अर्थ हो जाएगा, इसीलिए इसको यूज़ किया जाता है। और lightning arrester को जो टावर्स होते हैं, टेलीकॉम टावर होते हैं, जो हमने देखा होगा कहीं भी लगे होते हैं, तो उनके ऊपर जो सबसे पतली रॉड होती है, सबसे ऊपर जो रॉड लगी होती है वो ही lightning arrester लगी होती है। तो जो टावर्स होता है उसकी हाइट ज़्यादा होती है, तो जब भी अगर उस एरिए में कहीं पर भी बिजली गिरेगी, जो आसमानी बिजली गिरेगी, तो वो टावर पर ही गिरेगी, क्योंकि जो टावर है वो बहुत हाइट पे है। तो जो इलेक्ट्रिसिटी होती है, जो करंट होती है, वो सबसे सरल रास्ता चुनती है कि सबसे कम रेजिस्टेंस चुनती है, जो ज़्यादा से जल्दी से जल्दी वो ज़मीन के पास पहुंच जाए। तो इसीलिए जो टावर्स होता है उस पर lightning arrester को ऊपर की साइड लगाया जाता है। तो तब भी कोई बिजली गिरेगी तो वो lightning arrester उसको सेंस करके ग्राउंड कर देगा, अर्थ कर देगा। और इसी प्रकार से जो टंकियाँ देखी होंगी, जो पानी की टंकी होती है वो हाइट पर होती हैं, तो उन पर भी इसी प्रकार की जो lightning arrester लगाई जाती है। और जैसे कहीं पर भी बड़ी बड़ी बिल्डिंग होती हैं जो सबसे ऊपर ऊंची होती हैं उस एरिया में, तो वहाँ पर भी lightning arrester को लगाया जाता है। इसीलिए कहा जाता है कि जहाँ पर टावर्स होते हैं वहाँ पर बिजली गिरने का ख़तरा नहीं रहता है। और ये भी सुना होगा कि जो बिजली है वो ज़्यादातर पेड़ पर ही गिरती है, तो हमें कभी भी पेड़ पर नहीं जाना चाहिए, पेड़ के नीचे नहीं बैठना चाहिए। जब भी कभी बिजली या बादल कभी तड़क रहे हों और बिजली गिर रही हो तो पेड़ के नीचे कभी नहीं बैठना चाहिए, हमें खुले मैदान में खड़ा हो जाना चाहिए, क्योंकि जो बिजली गिरेगी वो पेड़ पर ही गिरेगी, क्योंकि पेड़ जो है वो हाइट पर होता है, तो उससे हम सेफ रह सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी वर्किंग की कि ये कैसे वर्क करती है और हैवी करंट हैवी वोल्टेज जो होता है उसको डायरेक्टली कैसे अर्थ कर देती है।
तो सबसे पहले बात करें जो टावर्स या जो टंकी या जो बिल्डिंग्स पर जो lightning arrester लगाए जाते हैं तो वो नॉर्मली रॉड से बने होते हैं, डायरेक्ट रॉड होती है जिसका कम रेजिस्टेंस होता है, जो अच्छा चालक होता है उसकी रॉड को लगाया जाता है। तो वो डायरेक्टली जो बिजली गिरती है उस रॉड पे गिरेगी और जो रॉड से कनेक्ट होती है जो नीचे हम अर्थिंग करके रखते हैं, एक lightning arrester के लिए कम से कम दो अर्थिंग तो होनी चाहिए। तो हम वहाँ नीचे अर्थिंग करके रखते हैं, अच्छी पावरफुल अर्थिंग की जाती है, तो जिससे जो भी लाइट गिरे वो डायरेक्टली अर्थ हो जाए। अब बात करते हैं कि जो इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन होते हैं, बड़े-बड़े सब स्टेशन होते हैं जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी बनती है, जनरेशन प्लांट होते हैं, या जहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन होते हैं, वहाँ पर किस टाइप की जो एल होती है, lightning arrester होती है, उसका यूज़ किया जाता है। तो देखिए उसके लिए यहाँ पर देखिए तो ये lightning arrester है और यहीं पर देखिए हमने बहुत सारे इक्विपमेंट लगा रखे हैं, ट्रांसफार्मर और जो पैनल ब्रेकर्स, ये सारे इक्विपमेंट बहुत महंगे होते हैं, बहुत ही कॉस्टली होती हैं, तो यहाँ पर ये लगाए रखे हैं। तो इनकी सेफ्टी के लिए इसको यूज़ किया जाता है। तो ये सेफ्टी कैसे करती है वो हम आपको बताते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पर कोई भी बिजली गिरेगी, जो आसमानी बिजली है वो गिरेगी, तो lightning arrester को ज़्यादा हाइट पर रखा गया, सब इक्विपमेंट के उससे ज़्यादा हाइट पर रखा गया है। तो जो बिजली गिरेगी तो सबसे पहले इसी पर गिरेगी। तो जो कोई भी वायर से ये हमारे फेस कनेक्ट हो रहे हैं, ये लाइन के वायर्स हैं वो कनेक्ट हो रहे हैं, तो उन पर किसी भी फेस पर अगर लाइट जो है गिरेगी तो जो ये एल लगी है वो इतने जल्दी इसको सेंस कर लेगी कि जो बगल में हमारे इक्विपमेंट लगे हैं उन्हें कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, उनके पास तक वोल्टेज करंट वो ज़्यादा जा नहीं पाएगा और जो इतने जल्दी सेंस करके इसको डायरेक्टली अर्थ कर देगी। तो ये कैसे करती है इसके बारे में हम आपको डिटेल में बताते हैं कि जो एल है इसके अंदर क्या वर्किंग होती है उसको समझते हैं। तो देखिए दोस्तों ये एल का इंटरनली पार्ट है, इसके साथ हम समझते हैं ये कैसे वर्क करता है। तो ये सबसे जो बाहरी वाला पार्ट है ये बुशिंग होती है और सबसे ऊपर जो पॉइंट है यहाँ पर हम फेस को कनेक्ट करते हैं और जो सबसे नीचे जो पॉइंट है इसको हम स्ट्रक्चर पे माउंट करते हैं और यहाँ पर इसको अर्थ भी करते हैं और स्ट्रक्चर को भी अर्थ करके रखा जाता है। और उसके बीच में देखिए यहाँ पर जो है वो बीच में लगे हैं हमारे एमओबी। तो ये एमओबी बने होते हैं सिलिकॉन के। सिलिकॉन आपको पता है कि ये अर्धचालक होता है, ये दोनों कंडीशन में काम कर सकता है। ये तो इंसुलेटर की तरह भी कार्य कर सकता है और ये कंडक्टर की तरह भी कार्य कर सकता है। तो यही इम्पोर्टेंट काम होता है इसका। देखिए जैसे ही हमारे ऊपर जो सप्लाई है, रेटेड वोल्टेज या रेटेड करंट जो भी डिसाइड हुआ कि कितने रेटेड करंट को ये आसानी से फ्लो कराएगा, जो इंसुलेटर की तरह कार्य करेगा। तो यहाँ पर जो हमारा जो वोल्टेज है, जो करंट है, उसको डिसाइड कर लिया जाता है कि इतने के लिए होता है, तो उस हिसाब से इसको डिज़ाइन कर लिया जाता है। तो जब तक वो रेटेड वोल्टेज या रेटेड करंट जो वायर्स में से निकलेगा तब तो ये इंसुलेटर की तरह कार्य करेगा।
लेकिन जैसे ही अगर इस पर बिजली गिरती है, ऊपर की साइड जो किसी भी वायर्स पर बिजली गिरती है और जो रेटेड करंट से ज़्यादा करंट इसमें फ्लो होता है, तो जो LA है वो इतने जल्दी इसको सेंस कर लेगा और सेंस करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा वोल्टेज होगा तो जो एमयूबी है वो इसको यहाँ पर एज अ कंडक्टर काम करने लगेगी। तो जो क्या होगा, जो भी वोल्टेज होगा, जो भी करंट होगी, हाई वोल्टेज हाई करंट होगी, वो उसको डायरेक्टली अर्थ कर देगा। तो इससे जो हमारे इक्विपमेंट लगे हुए हैं वो सेफ हो जाते हैं, वहाँ तक कोई भी वोल्टेज या करंट, हैवी वोल्टेज या हैवी करंट वहाँ तक नहीं पहुँच पाता है, उससे ये सेफ हो जाते हैं। तो इसी प्रकार से ये वर्क करती है। तो यहाँ पर देखिए ये भी एक LA है जो कि सोलर प्लांट में लगाई गई है। तो इसकी कुछ एक रेंज होती है कि कितने रेंज तक ये काम करेगी। तो इस प्लांट में इस प्रकार की तीन LA लगी हुई हैं जो तीनों साइड लगी हुई हैं। तो देखिए ऊपर की साइड जो नुकीली रॉड सी है वहाँ से जो सेंस करेगी, और नीचे हमने इसको डबल अर्थिंग कर रखा है, दो पाइप अर्थिंग कर रखी है, जिससे जो भी करंट आए, वोल्टेज आए, वो डायरेक्टली अर्थ हो जाए। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर अब भी आपको इसमें कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपको रिप्लाई इसका ज़रूर देंगे। और जो भी दोस्त अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, और मिलते हैं आपसे इसी प्रकार की किसी और वीडियो में।